Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to start with a lesson plan of social science. Social science का हम नेक्स्ट लेसन प्लान डिस्कस करने वाले हैं। जो लेसन प्लान है हमारा क्लास सिक्स का और भूगोल का हम लेसन प्लान डिस्कस करेंगे, ग्लोब, अक्षांश और देशांतर। ये हमारा नेक्स्ट लेसन प्लान है। तो इसके अंदर जैसा कि सबसे पहले हम हमारी बोर्ड एंट्रीज ही देखते हैं। बोर्ड एंट्रीज हमारी कौन कौन सी होती हैं? दिनांक, कक्षा, विषय, उपविषय, प्रकरण, कालांश और अवधि। ये सारी हमारी बोर्ड एंट्रीज होती हैं। जैसे कि दिनांक जिस डेट को हम अपना लेसन प्लान पढ़ाते हैं, कक्षा सिक्स्थ है हमारी, विषय हमारा सामाजिक विज्ञान है, उपविषय हमारा भूगोल है, प्रकरण हमारा ग्लोब, अक्षांश और देशांतर है, कालांश हमारा जिस कालांश में, जिस पीरियड में हम चैप्टर को पढ़ा रहे हैं, और अवधि हमारी थर्टी फाइव या फोर्टी मिनट्स की मिनिमम होती है। तो ये हमारा नेक्स्ट लेसन प्लान है भूगोल का। जिस स्टूडेंट ने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन सारे ही videos का, सारे ही लेसन प्लान्स का जल्दी से जल्दी मिल जाए। और जिस स्टूडेंट को जिस भी टॉपिक का लेसन प्लान चाहिए वो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसका लेसन प्लान अपलोड करूँगी। आगे हम देखेंगे सामान्य उद्देश्य कौन-कौन से होते हैं हमारे पास। सामाजिक विज्ञान के सामान्य उद्देश्य हम लिखेंगे छात्रों में सामाजिक विज्ञान विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना, यानी कि Social Science के लिए क्या करना, बच्चों के अंदर इंटरेस्ट जागृत करना और ज़्यादा डेवलप करना। छात्रों में सामाजिक विज्ञान के बारे में चिंतक वर्तक को बढ़ावा देना। छात्रों का सामाजिक विकास होगा, मतलब इससे क्या होगा, छात्रों का सामाजिक विकास होगा, सोशल डेवलपमेंट होगा। फोर्थ हमारा छात्रों का बौद्धिक व मानसिक विकास होगा, यानी कि मेंटली उनका डेवलपमेंट होगा। तो ये हमारे चार सामान्य उद्देश्य हैं, पांच भी लिख सकते हैं, मिनिमम चार से पांच लिखे जाते हैं। उसके बाद हमारे पास है विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य हमारे कौन से होते हैं? ज्ञानात्मक, बोधात्मक, प्रयोगात्मक और कौशलात्मक। ये चार हमारे विशिष्ट उद्देश्य होते हैं। तो विशिष्ट उद्देश्य हम टॉपिक से रिलेटेड लिखते हैं, जैसे कि इसमें ज्ञानात्मक में क्या है, छात्र पृथ्वी की गतियों का विशिष्ट ज्ञान प्राप्त कर सकेंगे, यानी कि पृथ्वी की जो गतियां हैं उसका ज्ञान प्राप्त कर सकेंगे। बोधात्मक में क्या है, छात्र पृथ्वी की गतियों की व्याख्या के बारे में जानने का प्रयास कर सकेंगे। तो ये हमारे ज्ञानात्मक और बोधात्मक हो गए। अब हम देखेंगे प्रयोगात्मक। प्रयोगात्मक में क्या है, छात्र पृथ्वी की गतियों के बारे में जानकर अपनी कार्यपुस्तिका में चित्र बना सकेंगे, यानी कि इससे रिलेटेड कोई भी चित्र अगर बच्चों को बनाना है तो बच्चे क्या करेंगे, अपनी कार्यपुस्तिका में चित्र बनाने के लिए अपनी इस नॉलेज को यूज़ करेंगे। कौशलात्मक में क्या है, छात्र पृथ्वी की गतियों के बारे में जानकर उनकी व्याख्या कर सकेंगे, यानी कि ये कौशल आएगा कि वो व्याख्या कर पाएंगे। तो ये हमारे पास कितने हो गए, चार हो गए विशिष्ट उद्देश्य। उसके बाद हम देखेंगे शिक्षण सहायक सामग्री, यानी कि कौन-कौन से टीचिंग एड्स हम यूज़ करते हैं लेसन प्लान को पढ़ाते वक्त। तो हमारे पास यहाँ पर दो तरीके के टीचिंग एड्स होते हैं, सामान्य और विशिष्ट। सामान्य जो टीचिंग एड्स होते हैं वो क्या होते हैं, चौक, डस्टर, श्यामपट्ट यानी कि ब्लैक बोर्ड, संकेतक यानी कि पॉइंटर और पुस्तक। ये हमारे मिनिमम हमारे पास जनरली यूज़ करने के लिए होते हैं क्लास में। विशिष्ट हमारा क्या है, है कि हमने ग्लोब का यूज़ किया दिखाने के लिए। ये जो अक्षांश और देशांतर रेखाएं होती हैं इसको दिखाने के लिए हमने ग्लोब का यूज़ किया, रियल ऑब्जेक्ट जैसा कि ऑफिसेज में या हमारी लैब्स में रखा होता है ग्लोब, उसका हमने यूज़ किया रियल ऑब्जेक्ट का। उसके बाद हम क्या करेंगे, बच्चों का पूर्वा ज्ञान हम अज्यूम करेंगे, छात्र पृथ्वी के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं, यानी कि जनरल नॉलेज पृथ्वी के बारे में है बच्चों के पास, तो ये उनका पूर्वा ज्ञान है, प्रीवियस नॉलेज है। उसके बाद हम देखेंगे प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न हमारे पास कैसे होते हैं, प्रस्तावना प्रश्न हमारे पास होते हैं उनके लेवल के, यानी कि अगर सिक्स क्लास का हमारा चैप्टर है भूगोल का तो सिक्स क्लास के लेवल के ही हमारे पास क्वेश्चंस होंगे, जिसमें दो तरीके की एक्टिविटीज़ होती हैं, टीचर्स एक्टिविटी और स्टूडेंट्स एक्टिविटी। टीचर्स क्वेश्चन पूछते हैं और जो स्टूडेंट्स हैं वो उसका आंसर करते हैं। तो इसमें हमारे पास चार से पाँच क्वेश्चंस होते हैं, तीन क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन, पाँच क्वेश्चन ऐसे आप बना सकते हैं अपने टॉपिक तक जाने के लिए। ज़्यादा नहीं बनाएंगे, सिर्फ चार से पाँच क्वेश्चन बनाएंगे। तो हमारे पास सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, हम कौन से ग्रह पर रहते हैं, यानी कि हमारा कौन सा ग्रह है, पृथ्वी। उसके बाद है पृथ्वी के भौगोलिक आकार को कैसे देखा जाता है, तो बच्चे बताएंगे ग्लोब से या फिर ग्लोब पर। थर्ड है हमारा ग्लोब पर खींची गई रेखाओं को आप किस नाम से जानते हैं, Akshansh va deshantarrekhaye. ये नॉर्मल क्वेश्चन है, ये बच्चों को पता होते हैं। फोर्थ है हमारा इन रेखाओं में कौन सी अक्षांश एवं कौन सी देशांतर रेखाएं होती हैं, तो इसका आंसर बच्चों के पास नहीं होता, वो मौन रह जाएंगे और समस्यात्मक प्रश्न है, प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन है बच्चों के लिए। उसके बाद हम अपना उद्देश्य कथन बोलते हैं। उद्देश्य कथन, स्टेटमेंट ऑफ द एम हमारा क्या होता है, हम स्टेटमेंट बोलते हैं, छात्रों आज हम ग्लोब अक्षांश एवं देशांतर पाठ का विस्तारपूर्वक अध्ययन करेंगे। तो ये हमारा उद्देश्य कथन होता है और ये बोलते वक्त ही हम टॉपिक ब्लैक बोर्ड पर लिखते हैं, Akshansh va deshantarrekhaye. उसके बाद हम क्या करते हैं, हम अपने मेन प्रस्तुतिकरण पर जाते हैं। जो मेन हमारा प्रस्तुतिकरण है वो क्या है, जो भी हम चैप्टर में जितने भी पॉइंट्स को पढ़ते हैं वो सारे हम यहाँ पर पॉइंट्स बनाते हैं, टीचिंग पॉइंट्स बनाते हैं। उसके अकॉर्डिंग ही हम आगे बच्चों को चैप्टर पढ़ाते हुए चलते हैं। तो सबसे पहले हम बच्चों को ग्लोब ही डिस्क्राइब करते हैं कि ग्लोब बेसिकली है क्या, एक्सप्लेनेशन हमारा किसका होता है, ग्लोब का। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि कितने कॉलम्स बनते हैं, शिक्षण बिंदु, शिक्षक क्रियाएं, छात्र छात्रा क्रियाएं, शिक्षण विधियाँ, शिक्षण सामग्री, श्यामपट्ट कार्य और मूल्यांकन। ये हमारे इतने कॉलम्स होते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर सबसे पहला जो हमारा स्पष्टीकरण है, सबसे पहला टीचिंग point है वो किसका है, ग्लोब का है कि ग्लोब क्या होता है। ग्लोब के बारे में आप जितनी इन्फॉर्मेशन बच्चों को मिनिमम दे सकते हैं उतनी देंगे। पूरा चैप्टर हम पढ़ाएंगे नहीं उस तरीके से, हमें उसके बारे में जनरल नॉलेज जो भी चैप्टर के अंदर दी हुई है वो देनी है। तो ये हमारा लगभग एक पैराग्राफ है पूरा, उसके हिसाब से हमें ग्लोब के बारे में बच्चों को बताना है। छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे, व्याख्यान विधि का हम यूज़ करेंगे और ग्लोब के बारे में बताते वक्त ही हम ग्लोब रियल ऑब्जेक्ट यहाँ पर दिखाएंगे। तो रियल ऑब्जेक्ट हमारा क्या है, वर्ल्ड का ग्लोब। तो ये हम बच्चों को दिखाएंगे। इसका मिनिएचर यहाँ पर आप पेस्ट करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे अक्षांश रेखा क्या होती है। अक्षांश रेखा जो भी होती है उसके बारे में हमें स्पष्टीकरण देना है कि भूमध्य रेखा के समांतर किसी भी स्थान की उत्तरी तथा दक्षिणी ध्रुव को खींची गई रेखाएं अक्षांश रेखा कहलाती हैं। तो इस तरीके से आपको अक्षांश रेखा के बारे में क्या करना है, बच्चों को डिस्क्राइब करना है। छात्र जो हैं वो ध्यानपूर्वक सुनेंगे, व्याख्यान विधि का आप यूज़ करेंगे, एक्सप्लेनेशन मेथड। उसके बाद आप बच्चों से पूछ लेंगे कि ग्लोब द्वारा क्या पता चलता है। तो बच्चों को बच्चों का ध्यान देखने के लिए कि बच्चों का ध्यान क्लास में है या नहीं है, आप मूल्यांकन प्रश्न पूछ सकते हैं कि उनकी अटेंटिवनेस का पता चल जाए कि बच्चे कितना अटेंटिव हैं क्लास में। अक्षांश रेखा के बाद हमारे पास नेक्स्ट टीचिंग point कौन सा आ जाता है, देशांतर रेखाएं। जैसा कि अक्षांश रेखा हमने पढ़ा दिया उनको, उसके बाद हम देशांतर रेखाएं पढ़ाएंगे बच्चों को। देशांतर रेखाएं जो हमारी हैं वो क्या है उसके बारे में हम थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे बच्चों को। जितना हमें बुक में दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंग हमें बच्चों को मेन मेन जो भी उसमें इंफॉर्मेशन है वो देनी है। स्पष्टीकरण हम देंगे, उसके बाद छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे, व्याख्यान विधि का हम यूज़ करेंगे। अगर आप ब्लैक बोर्ड पे कुछ लिख रहे हैं तो आप ब्लैक बोर्ड का मिनिएचर भी यहाँ पर लगा सकते हैं। उसके बाद आप क्या करेंगे, दोबारा स्पष्टीकरण देंगे। मानक समय का, मानक समय का आप स्पष्टीकरण देंगे। भारत में गुजरात के द्वारका तथा आसाम के डिब्रूगढ़ के स्थानीय समय में लगभग एक घंटे पैंतालीस मिनट का अंतर होता है। यह ज़रूरी है कि देश के मध्य से होकर गुजरने वाली किसी मध्योत्तर के स्थानीय समय को देश का मानक समय माना जाना चाहिए। इस मध्योत्तर रेखा के स्थानीय समय को पूरे देश का मानक समय माना जाता है। तो ये मानक समय है, मानक समय का आपको एक्सप्लेन करना है बच्चों को।
छात्र जो है, स्टूडेंट जो है वो ध्यानपूर्वक सुनेंगे, केयरफुली सुनेंगे आपको। व्याख्यान विधि का आप यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद आप ब्लैक बोर्ड का यहाँ पर मिनिएचर लगाएंगे, क्योंकि आपने ब्लैक बोर्ड पर लिखा है कि भारत के कौन से स्टेट हैं जहाँ पर एक घंटे पैंतालीस मिनट का अंतर है इन रेखाओं की वजह से। तो ये आप यहाँ पर ब्लैक बोर्ड पर लिख रहे हैं, तो उसका यहाँ पर क्या लगाएंगे, मिनिएचर लगाएंगे। कौन से राज्यों में समय का अंतर है, ये क्वेश्चन आप बीच में पूछ लेंगे। आपने एक्सप्लेन कर दिया, बच्चों से पूछ लिया, ताकि पता चल जाए आपको कि बच्चे ध्यान से सुन रहे हैं या नहीं। उसके बाद आप आते हैं पुनरावृत्ति प्रश्न पर। पुनरावृत्ति प्रश्न हमारे कैसे होते हैं, जब हम पूरा चैप्टर पढ़ा लेते हैं तब हम पुनरावृत्ति प्रश्न हम पूछते हैं, जो होते हैं रिकैपिचुलेशन क्वेश्चंस। उसमें हम दो से तीन क्वेश्चन बच्चों से उसी चैप्टर में से पूछते हैं जो हमने पढ़ाया है, जितना हमने पढ़ाया है उतने में से ही। तो फर्स्ट है, पृथ्वी का आकार कैसा होता है, तो ये पूछ लिया हमने। उसके बाद क्या ग्लोब स्थिर होते हैं, ये पूछ लिया हमने। तो जो जो एक्सप्लेन किया है उसके हिसाब से बच्चे आपको आंसर करेंगे। गृह कार्य देना होता है हमें लास्ट में, इसके अंदर गृह कार्य हमारा होम असाइनमेंट, जिसमें आप बच्चों को एक लॉन्ग क्वेश्चन देते हैं, पृथ्वी के ग्लोब अक्षांश तथा देशांतर रेखाओं के बारे में लिखकर लाइए। तो बच्चे इन दोनों रेखाओं के बारे में एक्सप्लेन करके लाएंगे, जिससे क्या होगा कि उनकी इस क्वेश्चन की प्रिपरेशन भी हो जाएगी। आपको क्वेश्चन ऐसा देना है जिससे बच्चों के चैप्टर की थोड़ी बहुत प्रिपरेशन हो जाए। उसके बाद आप क्या करेंगे, नेक्स्ट पर्यवेक्षक टिप्पणी के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर जगह छोड़ेंगे। जो सुपरवाइज़र है वो आपके लेसन प्लान को ऑब्जर्व करके आपको रिमार्क्स देंगे। आपका ड्रेसिंग सेंस कैसा है, आप, आपका जो आपकी बॉडी लैंग्वेज कैसी है, आप किस तरीके से एक्सप्लेन कर रहे हैं, क्लास को मेंटेन कर पा रहे हैं नहीं, या फिर डिसिप्लिन सही है क्लास का, बच्चे आपके साथ इंगेज हैं या नहीं हैं, आपकी बोर्ड हैंड राइटिंग कैसी है, बोर्ड की एंट्रीज़ कैसी हैं, एक्सप्लेनेशन आप लेसन प्लान के हिसाब से दे रहे हैं या कुछ डिफरेंट बता रहे हैं। तो इस तरीके से आपका रिमार्क यहाँ पर लिखा जाएगा। जो जो कमी होगी वो आपको इम्प्रूव करने के लिए यहाँ पर लिखी जाएंगी बाय सुपरवाइज़र। सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसके अंदर हमने अक्षांश व देशांतर रेखाओं के बारे में पढ़ा जो हमारे ग्लोब में है, और ये चैप्टर हमारा भूगोल का है। आई होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। Thank you so much friends for watching this video. Subscribe my channel, comment on this, like this video and share with your friends also. Thank you so much.